Welcome to zero Se Genius Tak के इस वीडियो quiz test में आपसे पूछे जाएंगे बिल्कुल आपके सिलेबस पे आधारित जीके जीएस के 40 से सवालों को। तो आप इस वीडियो quiz test को ध्यान से खेलिएगा, जिससे आपका एक छोटा सा टेस्ट भी हो जाएगा और नॉलेज भी बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, किसे देशबंधु के रूप में जाना जाता है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पांच सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। किसे देशबंधु के रूप में जाना जाता है? सही आंसर हो जाएगा option number A, Chittaranjan Das को। और ये सवाल हाल ही के एनटीपीसी एग्जाम में आया था। क्वेश्चन नंबर टू, चिल्का झील किस राज्य में है? चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? सही आंसर हो जाएगा option number D, Odisha. Question number तीन, किसान घाट का संबंध किस राजनेता से है? किसान घाट का संबंध किस राजनेता से है? आंसर हो जाएगा option number A, Chaudhary Charan Singh. Question number four, भोजन का पाचन कहां से शुरू होता है? यह भी सवाल आपके एनटीपीसी एग्जाम में आया था। सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मुंह से। क्वेश्चन नंबर फाइव, आईएसआई किस देश के गुप्तचर संस्था है? सही आंसर हो जाएगा, आपको पता है, आंसर हो जाएगा option number C, Pakistan. Question number six, Gurmukhi लिपि के जन्मदाता कौन हैं? सही आंसर हो जाएगा option number B, Guru Angad Dev. Question number seven, सांड की लड़ाई किस देश का राष्ट्रीय खेल है? ये सवाल दिल्ली पुलिस एग्जाम में आया था। सही आंसर हो जाएगा option number B, Spain. Question number eight, lactometer से किसकी शुद्धता मापी जाती है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दूध की। लैक्टोमीटर सॉरी लैक्टोमीटर से क्या मापा जाता है? दूध की शुद्धता। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत सरकार को सर्वाधिक व्यय किस पर होता है? भारत सरकार को सर्वाधिक व्यय किस पर होता है? सही आंसर है option number D, petroleum. Question number ten, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे?
सही आंसर हो जाएगा option number C, J B Kripalani. और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे और करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, वायुमंडलीय दाब किससे मापा जाता है? वायुमंडलीय दाब किससे मापा जाता है? सही आंसर हो जाएगा option number B, barometer. Question number बारह, खजुराहो के मंदिर का निर्माण किस वंश के शासकों ने किया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चंदेल वंश। और ये कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर तेरह, दंचीग्राम अभयारण्य डैश में स्थित है। ये सवाल भी आपके 2021 के एसएससी सीएचएसएल एग्जाम में आया था। दंचीग्राम अभयारण्य कहाँ स्थित है? आंसर है option number D, Jammu Kashmir. Question number चौदह, कॉस्मोस किस प्रकार का उपग्रह है? कॉस्मोस किस प्रकार का उपग्रह है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जासूसी उपग्रह है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, तुर्की की राजधानी कहाँ स्थित है? तुर्की की राजधानी कहाँ स्थित है? सही आंसर हो जाएगा option number A, Ankara. Question number सोलह, निम्न में से कौन एक शहरी सभ्यता थी? आपको पता है शहरी सभ्यता निम्न में से कौन सी एक शहरी सभ्यता थी? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हड़प्पा सभ्यता। क्वेश्चन नंबर सत्रह, न्याय की जंजीर किसने स्थापित की थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जहांगीर ने। न्याय की जंजीर किसने स्थापित किया था? जहांगीर ने। क्वेश्चन नंबर अठारह, रुद्र सागर झील कहाँ पर स्थित है? रुद्र सागर झील कहाँ पर स्थित है? सही आंसर है option number A, Madhya Pradesh. Question number उन्नीस, ढाई दिन के झोपड़ा का निर्माण किसने करवाया? ढाई दिन के झोपड़ा का निर्माण किसने करवाया? आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। क्वेश्चन नंबर बीस, कांचीपुरम के मंदिर का निर्माण किस वंश के शासकों के द्वारा किया गया? आपको पता है हाल ही के जो भी एग्जाम हुए हैं उनमें मंदिर से संबंधित एक सवाल आया था, तो इम्पोर्टेंट है इस टाइप के सवाल। तो सवाल आपको समझ आया, कांचीपुरम के मंदिर का निर्माण किस वंश के शासकों के द्वारा किया गया? आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पल्लव वंश। आगे सवाल है, संविधान के किस अनुच्छेद का संबंध संविधान संशोधन से है?
संविधान संशोधन किस अनुच्छेद के द्वारा किया जाता है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर बाईस, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब की गई? भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सोलह सौ ईस्वी में। क्वेश्चन आगे है, सॉन्डर्स की हत्या किसने की थी? राजगुरु, भगत सिंह जी, ए और बी दोनों मिलकर। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों मिलकर। क्वेश्चन नंबर चौबीस, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? ये सवाल हमेशा आने वाला है। सही आंसर हो जाएगा option number D, Sarojini Naidu, Uttar Pradesh की बनी थी। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? सही आंसर हो जाएगा option number A, Dayanand Saraswati ने। आगे प्रश्न है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? रामकृष्ण मिशन की स्थापना, सही आंसर हो जाएगा option number B, Swami Vivekananda ने। आगे प्रश्न है, वास्को डिगामा भारत कब आया? पता है आपको, कालीकट के निकट केरल। तो वास्को डिगामा भारत कब आया था? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। आगे सवाल है, सिख धर्म के संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? सिख धर्म के संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? आंसर है option number C, Guru Nanak Dev को। सिखों का प्रमुख त्यौहार हाल ही में मनाया गया है, कौन सा है? सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? सही आंसर है option number C, Baisakhi. Question number तेईस, लोह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? लोह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? सही आंसर है option number A, Sardar Patel को। आगे प्रश्न है, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? सही आंसर हो जाएगा option number C, ampere. Question आगे है, प्रथम रॉबर्ट जिसे मानव का दर्जा दिया गया, ये भी सवाल आपके एग्जाम में आया था, हाल ही के एग्जाम में भी, आ, हाल ही के एग्जाम में आया था। प्रथम रॉबर्ट जिसे मानव का दर्जा दिया गया, आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सोफिया। और ये सवाल फिर से, आ, फिर से आएगा, आप अपने चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या आप चाहे तो नोट कर सकते हैं, ये सवाल फिर आपके एग्जाम में आएगा। आगे सवाल है, हवा महल कहाँ स्थित है? ये प्रश्न आपके एग्जाम में आया था, बहुत बेसिक के सवाल है। हवा महल कहाँ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जयपुर। आगे प्रश्न है, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था?
सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मूल शंकर। आगे प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? सही आंसर हो जाएगा option number B Santosh Yadav. आगे प्रश्न है, लाल सागर को भूमध्य सागर से कौन जोड़ता है? ये भी सवाल आपके एग्जाम में आया था। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी स्वेज नहर। आगे प्रश्न है, दुर्गापुर और भिलाई प्लांट डैश उत्पादन करता है। दुर्गापुर और भिलाई प्लांट डैश उत्पादन करता है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी इस्पात स्टील का उत्पादन करता है। क्वेश्चन आगे है, विश्व की सबसे बड़ी नहर कौन सी है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी स्वेज नहर, जो कि मिस्र में स्थित है। स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? निर्माण तो अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हो गया था, इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ? स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? आंसर है ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को। आगे प्रश्न है, प्रतिवर्ष विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? ये भी सवाल आपके 2018 के एग्जाम में आया था। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 14 नवंबर को। विश्व मधुमेह दिवस 14 नवंबर को मनाया जाता है। भारत का राष्ट्रीय वाक्य क्या है? ये सवाल पिछले 40 क्वेश्चंस वाले वीडियो के क्यू फॉर you में पूछे गए थे और आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिए थे। आप सभी को कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सत्यमेव जयते। तो आपके लिए एक सवाल है, तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन सा है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है क्यू फॉर you और इसके राइट आंसर। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।